Hi everyone, this is Neha. Welcome back to the channel. Hope you all are doing good. तो बच्चा हमारी प्रीवियस वीडियो के अंदर हम लोगों ने theory of supply कंप्लीट कर लिया, बस उसका एक topic रह गया था elasticity of supply, जो कि अपने आप में एक डिफरेंट topic है, तो उसे भी अभी हम लोग कंप्लीट कर लेते हैं। यहाँ से आपके न्यूमेरिकल भी आ सकते हैं और इसका थ्योरी वाला पार्ट भी आ सकता है, तो बस अभी इस वीडियो के अंदर इसको कंप्लीट कर लेंगे। इसी के साथ में बस micro का कोर्स हमारा कंप्लीट होने वाला है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम लोग फॉर्म्स ऑफ मार्केट स्टार्ट करेंगे, देन इसका एप्लीकेशन कर लेंगे। उधर स्टैट्स के अंदर भी बेटा हमारा कोर्स ऑलमोस्ट कंप्लीट है। जो लास्ट चैप्टर है इंडेक्स नंबर, उसकी दो वीडियोस ऑलरेडी आ चुकी है। एक में मैंने आपको थ्योरी करा दी, एक में हम लोगों ने प्रैक्टिकल क्वेश्चंस करा दिए। उसकी एक वीडियो और आएगी जिसमें हम लोग कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स और होलसेल प्राइस इंडेक्स के क्वेश्चंस करेंगे। बस इसी के साथ में हमारा economics का कोर्स कंप्लीट होगा। उसके बाद में देख लो, अगर बीएसटी स्टार्ट करना चाहते हो तो मुझे कमेंट्स में बता देना, हम लोग बिजनेस स्टडी स्टार्ट कर लेंगे। So without wasting any time let's start. अब बच्चा price elasticity of supply क्या होता है? बच्चों हमें पता है कि प्राइस और supply में कैसा रिलेशन होता है, पॉजिटिव रिलेशन होता है। ये हम लोगों ने supply में पढ़ा है। अगर प्राइस इंक्रीज होती है तो supply भी इंक्रीज होती है, प्राइस डिक्रीज होती है तो supply भी डिक्रीज होती है। मतलब अगर प्राइस में कोई चेंज आ रहा है तो supply में डेफिनेटली चेंज आएगा। बट कितना चेंज आएगा, कितना चेंज आएगा? मैं कहती हूँ अगर प्राइस टेन परसेंट से इंक्रीज हो गई तो supply कितनी इंक्रीज हुई? बेटा इसी कितना का आंसर कौन देता है? Price elasticity of supply. It is a measurement of the percentage change in quantity supplied of a commodity in response to some percentage change in its price. अगर प्राइस में कोई चेंज आता है, प्राइस टेन परसेंट से इंक्रीज होती है, तो उसकी वजह से supply में कितना चेंज आएगा, supply कितनी परसेंट इंक्रीज होगी। मैं कहती हूँ प्राइस टेन परसेंट से इंक्रीज हो गई तो supply हमारी ट्वेंटी परसेंट से इंक्रीज हो गई। तो अगर प्राइस में कोई चेंज आता है तो उसकी वजह से supply में कितना चेंज आ रहा है, इसी चीज का आंसर कौन देता है? Price elasticity of supply. कि प्राइस इतनी इंक्रीज हुई तो supply इतनी इंक्रीज हो गई, कितनी इलास्टिक है, इसे कौन बताता है? Price elasticity of supply. अब बच्चा क्वेश्चन कैसे सॉल्व करोगे? तो elasticity of supply को हम लोग ये ई एस से डिनोट करते हैं। क्या है formula? Percentage change in quantity supplied upon percentage change in price. मैं कहती हूँ प्राइस में चेंज आया टेन परसेंट का और supply में चेंज आया ट्वेंटी परसेंट का। कैसे निकालोगे? Percentage change in quantity supplied, कितना चेंज आया क्वांटिटी सप्लाइड में? Twenty percent upon percentage change in price, price में कितना चेंज आया? टेन परसेंट। तो बेटा elasticity of supply हमारा क्या हो गया? टू हो गया। Elasticity of supply कितना आ गया मेरे पास में? टू। तो फॉर्मूला बहुत ही इजी सा है, percentage change in quantity supplied upon percentage change in price. बेटा इस फॉर्मूले के लिए हमारे पास में नाम है percentage change method, याद रखना percentage change method. तो यहाँ पर फॉर्मूला क्या है elasticity of supply निकालने का? Percentage change in quantity supplied upon percentage change in price. अगर क्वेश्चन ने डायरेक्टली बता रखा है तो क्वेश्चन को thank you बोल देना, फॉर्मूला अप्लाई करना, आंसर आ जाएगा। बट इतना इजी नहीं होगा question. Percentage change in quantity supplied या फिर percentage change in price आपको डायरेक्टली क्वेश्चन में गिवन नहीं होगा, आपको निकालना पड़ेगा। जरा समझना, मैं कहती हूँ पहले किसी चीज की प्राइस थी रुपीज फाइव, ठीक है, पहले किसी चीज की प्राइस थी रुपीज फाइव, तब बेटा उसकी क्वांटिटी सप्लाइड कितनी थी? 200 यूनिट्स। कितनी थी? 200 यूनिट्स। मैंने कहा प्राइस इंक्रीज हो गई, अब अब नई प्राइस कितनी है? 10, तो नई प्राइस को मैंने P1 से डिनोट करा, तो बेटा क्वांटिटी भी इंक्रीज हो गई, नई क्वांटिटी है Q1 कितनी हो गई? 400 यूनिट्स। क्या कह रही हूं मैं, पहले किसी चीज की प्राइस थी 5, तब उसकी क्वांटिटी सप्लाई थी 200, अब नई प्राइस 10 हो गई, प्राइस इंक्रीज हो गई तो क्वांटिटी भी इंक्रीज हो गई 400, तो elasticity of supply निकालो, कैसे निकालोगे? अब बच्चा यहाँ तो percentage change in quantity supplied या फिर percentage change in price दे ही नहीं रखा, तो बच्चा percentage change in quantity supplied कैसे निकालते हैं? चेंज इन क्वांटिटी अपॉन पुरानी वाली क्वांटिटी इनटू 100। कैसे निकालते हैं? चेंज इन क्वांटिटी अपॉन पुरानी वाली quantity into 100 upon percentage change in price कैसे निकालते हैं? चेंज इन प्राइस अपॉन पुरानी वाली प्राइस इनटू 100। अब जरा देखना यहाँ पर चेंज इन प्राइस कैसे निकालेंगे। चेंज इन प्राइस, ये जो डेल्टा साइन है ये चेंज शो करता है, तो चेंज इन प्राइस कैसे निकालेंगे? नई वाली प्राइस में से पुरानी प्राइस को माइनस करके। तो चेंज इन प्राइस क्या आ गया बच्चा हमारा? 10 माइनस 5 कितना आया? 5। समझे? सेम वैसे ही चेंज इन क्वांटिटी कैसे निकालेंगे बेटा? नई वाली क्वांटिटी में से पुरानी वाली क्वांटिटी को माइनस करके। नई वाली क्वांटिटी है 400, पुरानी वाली क्वांटिटी है 200, तो चेंज इन क्वांटिटी आ गया 200। समझे? तो बच्चा चेंज इन क्वांटिटी अपॉन पुरानी वाली quantity into 100 upon change in price upon पुरानी वाली प्राइस इनटू 100, 100 से 100 कैंसिल हुआ, तो बच्चा हमारे पास में क्या बचता है? Change in quantity upon quantity. ये जो नीचे बचा है इसे रेसिप्रोकल कर दो तो P ऊपर चले गया और चेंज इन प्राइस नीचे आ गया। अब बच्चा इस फॉर्मूला को किस तरह से लिख सकते हैं हम? चेंज चेंज को साथ में लिख देते हैं, तो change in quantity upon change in price हम लोगों ने साथ में लिखा इनटू पी अपॉन क्यू। तो बच्चा उसी फॉर्मूला से मैंने एक फॉर्मूला और बना दिया। Elasticity of supply का फॉर्मूला क्या था? Percentage change in quantity supplied upon percentage change in price. तो बच्चा percentage change in quantity supplied कैसे निकाला? चेंज इन क्वांटिटी अपॉन पुरानी वाली quantity into 100। Percentage change in price कैसे निकाला? चेंज इन प्राइस अपॉन पुरानी वाली प्राइस इनटू 100। 100 से 100 कैंसिल, कितना हुआ? Change in quantity upon quantity, फिर इसे रेसिप्रोकल कर दिया, कितना हो गया? P upon change in P। बच्चा डेल्टा डेल्टा मतलब चेंज वालों को साथ में लिख दो, तो change in Q upon change in P, into P upon Q. तो ये एक फॉर्मूला बन गया हमारे पास में Elasticity of supply का। क्या फॉर्मूला आया? Change in quantity upon change in price into price upon quantity. Formula में कैसे पुट करोगे बच्चा? चेंज इन क्वांटिटी में क्या लिखोगे? ये 200, ये जो चेंज इन क्वांटिटी आया था कितना था? 200 अपॉन चेंज इन प्राइस में कितना लिखोगे बेटा? प्राइस में कितना चेंज आया था? 5 का। इनटू प्राइस मतलब ओरिजिनल प्राइस, पुरानी वाली प्राइस कितनी थी? 5 अपॉन क्वांटिटी, ओरिजिनल क्वांटिटी कितनी थी बेटा हमारे पास में? 200। तो ये 200 से 200 कैंसिल, 5 से 5 कैंसिल, तो Elasticity of supply कितना आ गया? 1। तो समझे, ये था percentage change मेथड। अगर डायरेक्टली क्वेश्चन में percentage change in quantity supplied और percentage change in price given है तो इस तरह से इस ब्लू वाले फॉर्मूला में पुट कर देना। नहीं होगा, मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस में गिवन नहीं होगा, तब आपको ये फॉर्मूला अप्लाई करना है। चेंज निकालना मैंने सिखा दिया, नई वाली क्वांटिटी में से पुरानी वाली क्वांटिटी माइनस करो, चेंज इन क्वांटिटी आएगा। नई प्राइस में से पुरानी प्राइस माइनस करो, चेंज इन प्राइस आएगा। समझे? तो यहाँ तक का कॉपी करो, इसके कुछ क्वेश्चंस करते हैं, फिर और ज्यादा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। अब बच्चा क्या कहता है हमारा question, price of a commodity increases from rupees ten to rupees twelve per unit. किसी भी कमोडिटी की प्राइस पहले थी रुपीज टेन, अब हो गई रुपीज ट्वेल्व। तो बच्चा पहले वाली प्राइस को पी बोलते हैं, पहले प्राइस कितनी थी? रुपीज टेन। नए वाली प्राइस को पी वन बोलते हैं, अब प्राइस कितनी है? रुपीज ट्वेल्व। समझे यहाँ तक? As a result, its supply increases from 35 units to 42 units. बच्चा प्राइस इंक्रीज हुई, इसकी वजह से supply भी इंक्रीज हो गई। पहले supply थी 35 यूनिट्स, अब supply है 42 यूनिट्स। समझे यहाँ तक? तो बच्चा पहले प्राइस कितनी थी? 10, किससे डिनोट करा? पी से। नई प्राइस को P1 बोलेंगे, कितनी है? 12। पहले क्वांटिटी थी 35, Q बोलेंगे, नई वाली क्वांटिटी को Q1 बोलेंगे, कितना आ गया? 42। Calculate elasticity of supply. Elasticity of supply हमें फाइंड आउट करना है बच्चा। अगर क्वेश्चन में बच्चा directly percentage change in quantity supplied या फिर percentage change in price given होता तो हम डायरेक्ट फॉर्मूला लगा देते percentage change in quantity supplied upon percentage change in price, but directly given नहीं है तो हम हमारा सेकंड फॉर्मूला लगाएँगे। तो क्या था हमारा formula? Change in quantity upon change in price into price upon quantity. बच्चा एक चीज यहाँ पर बताऊँ, याद करो जब Elasticity of demand कर रहे थे तब यहाँ पर माइनस का साइन था, था ना? यहाँ पर वो माइनस साइन नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि बच्चा प्राइस और डिमांड में कौन सा रिलेशन होता है? नेगेटिव रिलेशन होता है, जबकि प्राइस और supply में कौन सा रिलेशन है? पॉजिटिव रिलेशन है, इसलिए यहाँ पर वो नेगेटिव साइन नहीं आता। अब बच्चा चेंज इन क्वांटिटी कैसे निकालें? तो चेंज इन क्वांटिटी कैसे निकालते हैं? नई वाली क्वांटिटी में से पुरानी क्वांटिटी को माइनस करके। नई क्वांटिटी 42 है, पुरानी क्वांटिटी 35 थी, तो 42 माइनस 35 कितना आ गया? 7। ये क्या है? Change in quantity. सेम ऐसे ही चेंज इन प्राइस निकाल लो बच्चा, नई वाली प्राइस में से पुरानी प्राइस माइनस करके, तो चेंज इन प्राइस कितना आ गया बच्चा हमारा? 12 माइनस 10, ये कितना आ गया हमारे पास में? 2। चलो भाई फॉर्मूला में पुट करते हैं। चेंज इन क्वांटिटी कितना है? 7 अपॉन चेंज इन प्राइस कितना है? 2 into P, P मतलब पुरानी वाली प्राइस कितनी है 10 अपॉन क्वांटिटी, मतलब पुरानी वाली क्वांटिटी कितना है 35। चलो भाई रिड्यूस करते हैं, टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन, फाइव वन जा फाइव, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, सेवन से सेवन कट गया, कुछ नहीं बचा, तो Elasticity of supply क्या आ गया 1। Elasticity of supply क्या है 1, तो इसे बोला जाता है Elasticity of supply क्या है यूनिटरी है, 1 मतलब यूनिटरी है। आ गई बात समझ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, When the price of a commodity falls from rupees 10 per unit to rupees 9 per unit, बच्चा कहता है कि पहले तो प्राइस थी रुपीज 10 और अब प्राइस फॉल हो गई, मतलब कम हो गई, और अब प्राइस कितनी हो गई रुपीज 9। मतलब पहले किसी चीज की प्राइस थी रुपीज 10 पर यूनिट, अब वो चीज कितने रुपए में मिल रही है 9 रुपए में। Its quantity supplied falls by 20%। अब हमें आंसर परसेंटेज में ही गिवन है, तो बच्चा हमें डायरेक्टली क्या गिवन है change in quantity, change in quantity supplied हमें डायरेक्टली गिवन है, चेंज इन क्वांटिटी सप्लाइड वो भी कितना है 20%। और बच्चा यहाँ पे लिखा है it's quantity supplied falls, quantity supplied गिर रही है। कभी भी कोई चीज गिरती है तो उसके आगे माइनस साइन लगा दिया करो। तो बच्चा यहाँ पर हम पहले वाला फॉर्मूला लगाएंगे, कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे यहाँ पर हम change in quantity supplied, change in quantity supplied upon change in price, upon change in price. मतलब चेंज इन क्वांटिटी सप्लाइड नहीं है, ये है percentage change in price. क्या है percentage change in quantity supplied upon percentage change in price. अभी जो पीछे फॉर्मूला देखा था, जो फर्स्ट फॉर्मूला था, percentage change in quantity supplied upon percentage change in price. तो बेटा percentage change in quantity supplied दे रखा है, देखो 20% दे रखा है ना, परसेंटेज में चेंज गिवन है, फॉल है इसलिए माइनस साइन लगाया, तो ये हो गया माइनस का 20% upon percentage change in price given नहीं है, वो हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो मैंने पीछे बताया था percentage change in price कैसे निकालते हैं, चेंज इन प्राइस अपॉन पुरानी वाली प्राइस इंटू 100। बच्चा चेंज इन प्राइस कितना आया, चेंज इन प्राइस कैसे निकालोगे, चेंज इन प्राइस मतलब नई प्राइस में से पुरानी प्राइस माइनस करके, तो 9 में से 10 को माइनस करो, ये कितना आया हमारे पास में माइनस का 1। तो चेंज इन प्राइस कितना है माइनस वन अपॉन पुरानी वाली प्राइस कितनी है बच्चा 10 इंटू 100, तो ये कैंसिल हो गया, 1 इंटू माइनस का 10, ये आया माइनस का 10%। तो क्या करा हम लोगों ने, percentage change in quantity supplied upon percentage change in price. Percentage change in quantity supplied question में गिवन था 20% है, फॉल है इसलिए मैंने माइनस का साइन लगा दिया, कम हो रही है ना इसलिए माइनस साइन लगाया। Percentage change in price हम लोगों ने फाइंड आउट करा, पीछे बताया था कैसे निकालते हैं, चेंज इन प्राइस अपॉन पुरानी प्राइस इंटू 100। चेंज कितना आया माइनस वन का, ठीक है, तो माइनस वन अपॉन पुरानी प्राइस थी टेन इंटू हंड्रेड, जीरो से जीरो कैंसिल, ये आ गया माइनस का टेन, माइनस माइनस कैंसिल, तो बेटा टेन टू जा ट्वेंटी, तो Elasticity of supply यहाँ पर क्या आ गया 2। अगर Elasticity of supply कभी भी 1 आए तो उसे बोलते हैं यूनिटरी, 1 से ज्यादा आए तो उसे क्या बोलोगे ग्रेटर than unitary, greater than unitary, 1 से कम आए तो लेस देन यूनिटरी। क्लियर है ये दो क्वेश्चन? यहाँ तक का कॉपी करो या फिर एक काम करो मेरे साथ साथ क्वेश्चंस को सॉल्व करके देखो और क्वेश्चंस करते हैं। अब देखो बच्चा क्वेश्चन क्या कहता है, the price of a good increases from rupees five to rupees twenty. किसी गुड की पहले प्राइस थी रुपीज फाइव और अब उसी गुड की प्राइस हो गई rupees twenty. As a result इसकी वजह से quantity supplied increases by 15 units. Quantity supplied में कितने का चेंज आया? 15 यूनिट्स का चेंज आया। बच्चा ये बाय लिखा हुआ है मतलब ये चेंज दे रखा है, याद रखना अगर यूनिट से पहले बाय लिखा है मतलब आपको चेंज गिवन है। तो क्वांटिटी के अंदर हमें चेंज गिवन है, कितना है चेंज? 15 यूनिट्स का चेंज है। The price elasticity of supply is 0.5। अच्छा भाई elasticity of supply भी दे रखी है, कितनी है? 0.5। Find the initial and the final output. हमें पहले वाला आउटपुट निकालना है मतलब क्यू निकालना है, देन फाइनल आउटपुट मतलब Q1 फाइंड आउट करना है। किस तरह से करेंगे इस क्वेश्चन को बच्चा? Elasticity of supply का फॉर्मूला क्या होता है? Change in quantity upon change in price into price upon quantity, यही फॉर्मूला है। बच्चा देखो क्या क्या गिवन है। चेंज इन क्वांटिटी गिवन है, कैसे पहचानोगे? ये जो बाय दिया हुआ है लिखा है ना यहाँ पर, the quantity supplied increases by 15 units, जो क्वांटिटी सप्लाइड है वो 15 यूनिट्स से इंक्रीज हो गई, मतलब बाय लिखा है मतलब ये आपको चेंज दे रखा है डायरेक्टली। तो चेंज इन क्वांटिटी कितना है हमारा? 15 units. Upon change in price हम लोग फाइंड आउट कर लेते हैं। कैसे निकालते हैं बच्चा चेंज इन प्राइस हम लोग? P one minus P, P one twenty है माइनस पी, तो ये कितना आ गया हमारे पास में 15, तो यहाँ 15 लिख दिया। इनटू पी, पुरानी वाली प्राइस कितनी है बच्चा हमारे पास में 5, अपॉन क्वांटिटी गिवन नहीं है, फाइंड आउट करना, उसकी जगह क्यू लिख दो। बच्चा Elasticity of supply क्वेश्चन में दे रखा है 0.5, उसकी जगह मैं वही पुट करूंगी। देखो Elasticity of supply की जगह पर 0.5 is equal to 15 upon 15 into 5 upon quantity. बेटा 15 से 15 कैंसिल, 1 बचा, कितना आया 0.5 is equal to 5 upon quantity. Cross multiply करो, यहाँ कुछ नहीं है तो ये हो गया 0.5 को हम लोगों ने किससे मल्टीप्लाई करा, क्वांटिटी से, इज इक्वल टू 5। तो बच्चा क्वांटिटी कितना आ गया 5 अपॉन 0.5, पॉइंट हटाया ऊपर 0 लगाया, 5 वन ज़ा 5, ये 10। तो बच्चा ओरिजिनल क्वांटिटी कितनी आ गई हमारे पास में 10। आई बात समझ में, इनिशियल क्वांटिटी कितनी आ गई हमारे पास में 10। अब बच्चा हमें फाइनल आउटपुट भी निकालना है, मतलब Q1 भी निकालना है। तो बच्चा हमें चेंज इन क्यू दे रखा है। देखो चेंज इन क्यू का फॉर्मूला क्या होता है याद करो, चेंज इन क्यू कैसे निकालते हैं, Q1 माइनस क्यू, यही होता है फॉर्मूला। चेंज इन क्यू की जगह चेंज इन क्यू है 15, ठीक है। क्वांटिटी 1 हमें फाइंड आउट करनी है, नई वाली क्वांटिटी, उसकी जगह Q1 लिखा।
माइनस ओरिजिनल क्वांटिटी कितनी आ गई हमारे पास में 10, तो 15 इस 10 को इधर लेकर आओ, ये हो गया प्लस का 10 इज इक्वल टू Q1। तो बच्चा Q1 कितना आ गया 15 प्लस 10 हमारे पास में 25। तो फाइनल आउटपुट कितना आया हमारे पास में 25। देख सकते हो अगर 25 में से मैंने 10 सब्ट्रैक्ट करा तो 15 आएगा, जो कि हमें चेंज गिवन था। तो ये बच्चा हम लोगों ने हर तरह के Numericals डिस्कस कर लिए। एक बार बुक के पीछे जितने भी क्वेश्चन है वो भी निकाल लेना, तो Numericals आपके क्लियर हो जाएंगे। चलो अब इसकी थ्योरी स्टार्ट करते हैं हम लोग। अब बच्चा एक छोटा सा topic है shape of supply curve and elasticity of supply. हमें कुछ supply कर्व्स की शेप दे रखी है, उससे हमें बताना है elasticity of supply क्या है। तो बस ये आपको याद रखना है, बस छोटा सा topic है। बच्चा एक्स एक्सिस पर हम लोग हमारी क्वांटिटी दिखाएंगे, क्वांटिटी मतलब supply दिखाएंगे, और वाई एक्सिस पर हम लोग हमारी प्राइस शो करेंगे। फर्स्ट है बच्चा, अगर आप देखना supply curve कुछ इस तरह का है, मतलब एक स्ट्रेट लाइन है जो ओरिजिन से जा रही है, मतलब इस जीरो से जा रही है, और अगर एक स्ट्रेट लाइन बन रही है समझ लो 45 डिग्री के एंगल पर, तो हम क्या बोलेंगे elasticity of supply क्या है, 1 है। अभी पीछे तो हम लोगों ने कैलकुलेट करके देखा था, यहाँ पर हम ग्राफ को देखकर ही बता देंगे कि elasticity of supply 1 है, मतलब यूनिटरी है, 1 से ज्यादा है, ग्रेटर देन यूनिटरी है, या फिर 1 से कम है, लेस देन यूनिटरी है। तो अगर supply curve की लाइन एकदम स्ट्रेट बन रही है 45 डिग्री के एंगल पर, तो क्या बोलोगे elasticity of supply क्या है, 1 है। सेकेंड मैं कहती हूँ अगर elasticity of supply 1 से ज्यादा है, ग्रेटर देन यूनिटरी है, 1.5 आंसर आ रहा है, 2 आंसर आ रहा है, 2.5 आ रहा है, तो बच्चा इसका curve किस तरह से बनेगा, थोड़ा सा ये वाई एक्सिस पर ऊपर से स्टार्ट होगा एंड इस तरह से कुछ ऊपर जाएगा, ठीक है। पहले वाला ओरिजिन से स्टार्ट हो रहा था, ये थोड़ा ऊपर से स्टार्ट होगा और बहुत ऑब्वियस है। सपोज मैं कहती हूँ प्राइस ये थी, तो बच्चा हमारी supply ये थी, ठीक है। मैंने कहा प्राइस में इतना चेंज आया, प्राइस इंक्रीज हो गई, तो बच्चा हमारी supply कितनी इंक्रीज हुई, इतनी। मतलब प्राइस में अगर सिर्फ इतना सा चेंज आया, इतना सा चेंज आया, बट supply में इतना चेंज आ गया। प्राइस में मैं कहती हूँ 10% का इंक्रीज आया और supply में 20% का इंक्रीज आ गया। तो बच्चा फॉर्मूला तो यही कहता था ना, percentage change in supply upon percentage change in price, तो आंसर 2 आ रहा है। 2 मतलब 1 से ज्यादा आ रहा है, 1 से ग्रेटर है। तो बच्चा इस तरह से अगर curve बनेगा तो आंसर आपका क्या आएगा, elasticity of supply क्या होगी, 1 से ज्यादा होगी। तो कैलकुलेशन नहीं करना, बस देख के समझ जाना। अगर ऊपर से स्टार्ट हो रहा है मतलब elasticity of supply क्या है, 1 से ज्यादा है। अब बच्चा हो सकता है elasticity of supply 1 से कम हो, जब 1 से कम होगी तो ग्राफ एक्स एक्सिस पर से स्टार्ट होगा कुछ इस तरह से। ये भी समझते हैं, मैं कहती हूँ प्राइस ये थी तो बच्चा हमारी supply ये थी, ठीक है, ये प्राइस थी तो हमारी supply ये थी। मैंने कहा प्राइस इंक्रीज होकर इतनी हो गई, ये नई प्राइस हो गई, मतलब प्राइस में इतना इंक्रीज आया, बट supply में इसकी वजह से सिर्फ इतना सा इंक्रीज आया। मतलब प्राइस में अगर 20% का चेंज आ रहा है तो बच्चा supply में सिर्फ 5% का चेंज आ रहा है। तो change in supply upon change in price, five one ज़ा फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, तो आंसर कुछ जीरो पॉइंट समथिंग आएगा हमारे पास में यहाँ पर, मतलब आंसर 1 से कम आएगा। तो elasticity of supply 1 से कम है। तो डायग्राम को देख के समझ जाओगे, अगर एक स्ट्रेट लाइन बन रही है जो 45 डिग्री के एंगल पर है तो क्या कहोगे, elasticity of supply 1 है।
अगर लाइन वाई एक्सिस पर ऊपर से स्टार्ट हो रही है तो क्या करोगे, Elasticity of supply 1 से ज्यादा है। एक्स एक्सिस पर स्टार्ट हो रही है तो क्या कहोगे, Elasticity of supply 1 से कम है। अब यहाँ देखो बेटा प्राइस में कितना भी चेंज आ जाए, प्राइस P1 थी, P2 है, प्राइस मान लो P3 हो गई, बट supply में कोई चेंज नहीं आ रहा, supply जो थी वही है। एक लाइन बन रही है, एक वर्टिकल लाइन है जो वाई एक्सिस के पैरेलल है, मतलब supply में कोई चेंज नहीं आ रहा चाहे प्राइस में कितना भी चेंज आए, तो Elasticity of supply क्या है, जीरो है। और मैं कहती हूँ अगर प्राइस सेम है, प्राइस सेम है, फिर भी हमारी क्वांटिटी कंटिन्यू चेंज होती जा रही है, कभी Q1 है, कभी Q2 है, कभी Q3 है, एक ही प्राइस पर कितनी भी क्वांटिटी चेंज होती जा रही है, मतलब Elasticity of supply है इन्फिनिटी। क्या है, इन्फिनिटी। तो ये सारी चीजें याद रखना। अगर एक स्ट्रेट लाइन बन रही है 45 डिग्री के एंगल पर, Elasticity of supply क्या है, 1। अगर वाई एक्सिस से लाइन जा रही है, Elasticity of supply क्या है, मोर देन 1। एक्स एक्सिस से जाती है, elasticity of supply less than 1। अगर एक वर्टिकल लाइन है जो वाई एक्सिस के पैरेलल है, मतलब Elasticity of supply क्या है, 0। और अगर एक हॉरिजॉन्टल लाइन है जो एक्स एक्सिस के पैरेलल है, मतलब Elasticity of supply क्या है, इन्फिनिटी। चलो इससे भी कॉपी कर लो, एक छोटा सा topic है वो और कराती हूँ, फिर पूरा chapter हमारा कंप्लीट हो जाएगा। अब बात करते हैं बच्चा factors affecting elasticity of supply. कुछ ऐसे फैक्टर्स जो Elasticity of supply को अफेक्ट करेंगे, कब elasticity ज्यादा होगी, कब elasticity कम होगी, कब बिल्कुल भी supply इलास्टिक नहीं होगी, कब supply बहुत ज्यादा इलास्टिक होगी। तो फर्स्ट फैक्टर है nature of the inputs used. बच्चा समझना, मैं कहती हूँ अगर प्राइस इंक्रीज होती है तो supply भी इंक्रीज होती है, प्राइस डिक्रीज होगी तो supply भी डिक्रीज हो जाएगी। बट क्या हो अगर मैं कुछ ऐसे इनपुट्स, कुछ ऐसा रॉ मटेरियल यूज कर रही हूँ जो इजीली मार्केट में अवेलेबल ही नहीं है। अब बताओ अगर मैं कोई ऐसा इनपुट यूज कर रही हूँ जो मार्केट में इजीली अवेलेबल ही नहीं है, तो क्या प्राइस इंक्रीज होने की वजह से मेरी supply में इंक्रीज आ जाएगा? नहीं आएगा, क्योंकि बेटा मुझे इनपुट्स इजीली अवेलेबल नहीं होंगे। तो अगर मैं कुछ ऐसे इनपुट्स यूज कर रही हूँ जो कि इजीली अवेलेबल है, तो फॉर श्योर अगर प्राइस में इंक्रीज होगा तो मैं मेरी supply इंक्रीज कर सकती हूँ, तो supply क्या होगी, इलास्टिक होगी। बट अगर मैं कुछ ऐसे इनपुट्स यूज कर रही हूँ which are not commonly available, जो मार्केट में इजीली अवेलेबल ही नहीं है, तो प्राइस के इंक्रीज होने की वजह से जरूरी नहीं है मैं मेरी supply इंक्रीज कर दूं, supply कैसी रहेगी, inelastic रहेगी। अगर प्राइस इंक्रीज हो भी जाए तो बेटा मेरे पास में इनपुट्स इजीली अवेलेबल नहीं होंगे, तो हो सकता है मैं मेरी supply को इंक्रीज ना कर पाऊं, मेरी supply जो थी वही रह जाए। आई बात समझ में? तो supply क्या रहेगी, inelastic. सेकेंड है नेचुरल कॉन्स्ट्रेंट्स। बेटा कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिनकी supply प्राइस पर डिपेंड ही नहीं करती, जिनकी supply तो नेचर पर डिपेंड करती है। मैंने पहले भी बताया था exceptions of law of supply में, एग्रीकल्चरल आउटपुट फॉर एग्जांपल आप ले सकते हो, आपकी पल्सेस ले लो, राइस ले लो, वीट ले लो, आपकी वेजिटेबल्स ले लो, फ्रूट्स वगैरह ले लो, इन सब की जो supply होती है वो टोटली किस पे डिपेंडेंट होती है, नेचर पे डिपेंडेंट होती है, नेचुरल फैक्टर्स पे डिपेंडेंट होती है। तो यहाँ पर अगर प्राइस में कोई इंक्रीज आ भी रहा है तो ज़रूरी नहीं है supply में इंक्रीज आ जाए, क्योंकि इनकी supply किस पे डिपेंडेंट है, रेनफॉल पर डिपेंडेंट है, अच्छी क्लाइमेटिक कंडीशंस पे डिपेंडेंट है। अच्छी बारिश है मतलब अच्छी supply होगी, कम बारिश है कम supply होगी। मान लो बहुत ज्यादा बारिश आ गई, फ्लड्स आ गए, तो supply अपने आप कम हो जाएगी। तो यहाँ पर जो supply है वो कैसी रहेगी, inelastic रहेगी, क्योंकि supply यहाँ पर प्राइस पे डिपेंडेंट नहीं है, वो किस पे डिपेंडेंट है, नेचुरल फैक्टर्स पर। नेक्स्ट है रिस्क टेकिंग। बच्चा अगर एंटरप्रेन्योर जो बिजनेसमैन है वो ज़्यादा रिस्क लेने को तैयार है तो वो जैसे ही प्राइस इंक्रीज होगी अपनी supply को क्या कर देगा, इंक्रीज कर देगा। मतलब supply क्या है, बहुत इलास्टिक है, प्राइस में जैसे ही चेंज आया supply में डेफिनेटली चेंज आएगा। बट अगर वो रिस्क लेने को तैयार नहीं है तो वो प्राइस इंक्रीज होने पर भी अपनी supply को इंक्रीज नहीं करेगा, वो अपनी supply को सेम रखेगा। मतलब यहाँ पर supply क्या है, कम इलास्टिक है, supply में ज़्यादा चेंज नहीं आएगा। नेक्स्ट है नेचर ऑफ द कमोडिटी। बेटा पेरिशेबल गुड्स मैंने बताया था आपको एक्सेप्शंस ऑफ supply के अंदर, लॉ ऑफ supply में पेरिशेबल गुड्स वो गुड्स होते हैं जिनकी लाइफ बहुत ज़्यादा शॉर्ट होती है, जो अगर दो या तीन दिन बाद में आपने नहीं बेचे तो कहीं ना कहीं वो खराब हो जाएंगे। फॉर एग्जांपल वेजिटेबल्स वगैरह दो या तीन दिन बाद में थोड़े से खराब हो जाती है, मतलब उसमें वो टेस्ट नहीं रहता, वो फ्रेशनेस नहीं रहती। तो ऐसे गुड्स के साथ में ऐसा नहीं है कि प्राइस इंक्रीज होगी तो इनकी supply इंक्रीज हो, प्राइस डिक्रीज होगी तो इनकी supply डिक्रीज हो, यहाँ पर ऐसा नहीं है। कई बार प्रोड्यूसर क्या करता है, कम प्राइस पर भी ज़्यादा supply करता है, क्योंकि उसे लग रहा है अगर वो नहीं बेचेगा तो अगले दिन तक उसका माल खराब हो जाएगा, अगले दिन में कोई उसे खरीदना नहीं चाहेगा। तो यहाँ पर elasticity क्या होती है, लेस इलास्टिक। नेक्स्ट है बेटा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। इसे एक बार ध्यान से समझना बच्चा। अगर मैं कहती हूँ किसी चीज की प्राइस इंक्रीज हो गई तो बच्चा मैं सोचूंगी चलो मैं भी supply इंक्रीज कर दूं, बट बच्चा कुछ ऐसा है कि अगर मैं supply इंक्रीज कर रही हूं, मतलब अगर मुझे मेरा प्रोडक्शन बढ़ाना पड़ रहा है और उसकी वजह से मेरी कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा अगर इंक्रीज हो गई, तो बच्चा इन that case मैं मेरी supply को ज़्यादा चेंज नहीं करूंगी, मैं मेरी supply को इंक्रीज नहीं करूंगी। तो यहाँ पर अगर प्राइस इंक्रीज होगी तो भी supply इंक्रीज नहीं होगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर कुछ ऐसा है कि जैसे ही वो अपनी supply बढ़ाएगा उसकी कॉस्ट इंक्रीज हो जाएगी। मतलब अगर कॉस्ट बहुत ज्यादा अफेक्ट हो रही है प्रोडक्शन से, थोड़ा सा अगर प्रोडक्शन बढ़ा और उसकी वजह से कॉस्ट बहुत ज्यादा बढ़ रही है, तो बच्चा प्रोड्यूसर ज्यादा supply करने से कतराएगा, वो ज्यादा supply नहीं करेगा। तो यहाँ पर अगर प्राइस में कोई चेंज आएगा तो भी supply में कोई खास चेंज देखने को नहीं मिलेगा। तो elasticity of supply क्या रहती है, inelastic रहती है, कम इलास्टिक रहती है, समझे।
अब टाइम फैक्टर, लंबे टाइम के अंदर बेटा अगर प्राइस इंक्रीज होगी तो supply डेफिनेटली इंक्रीज हो सकती है, प्राइस डिक्रीज होगी तो supply भी डिक्रीज हो जाएगी। तो elasticity क्या है, ग्रेटर है, ज़्यादा है। कम टाइम के अंदर ज़रूरी नहीं है प्राइस इंक्रीज हो रही है तो supply भी अच्छी खासी इंक्रीज हो जाए, तो यहाँ पर elasticity of supply क्या होती है, कम होती है। वहीं लास्ट है टेक्निक ऑफ प्रोडक्शन। बच्चा अगर मैं मेरी चीज बनाने के लिए कोई बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स और एक्सपेंसिव टेक्नोलॉजी यूज कर रही हूँ जो इजीली अवेलेबल नहीं है, तो ज़रूरी नहीं है कि प्राइस के बढ़ने से मेरी supply इजीली बढ़ जाए, पॉसिबल नहीं है, क्योंकि मैं एक बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स टेक्निक यूज़ कर रही हूँ, तो वहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि प्राइस इंक्रीज होने की वजह से मेरी supply में कोई इंक्रीज आएगा, ऐसा कंपलसरी नहीं है। मतलब elasticity of supply क्या है, बहुत ही कम इलास्टिक, inelastic. तो बच्चा ये कुछ फैक्टर्स थे जो बता रहे थे कि कब किस केस में elasticity of supply ज़्यादा हो सकती है, कब किस केस में elasticity of supply कम हो सकती है। तो ये बच्चा हम लोगों ने theory of supply पूरा कंप्लीट कर लिया। अब इस चैप्टर में आपको इंपॉर्टेंट क्या क्या टॉपिक्स थे, एक तो डिटर्मिनेंट्स ऑफ supply अच्छे से तैयार कर लेना, देन लॉ ऑफ supply अच्छे से तैयार करना, उसके अजम्पशंस भी, उसके एक्सेप्शंस भी, एक एक्सटेंशन ऑफ supply और इंक्रीज ऑफ supply में डिफरेंस, कॉन्ट्रैक्शन ऑफ supply और डिक्रीज इन supply में डिफरेंस, और आज जो वीडियो बताई वहां से numericals अच्छे से कर लेना। सो, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ में अच्छे से शेयर करो। So see you in the next video, bye for now.